Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. तो आज हम बात करने वाले हैं Haryana Civil Services में मेंस के पर्सपेक्टिव से क्या चीज़ ज़रूरी है। तो प्रीलिम्स का एग्जाम अभी लास्ट मंथ ही हुआ था, रिजल्ट भी एक दो दिन पहले आ गया है। सो, अब प्री से आगे बढ़ के मेंस के बारे में बात करेंगे यहाँ पे, बट उससे पहले जान लेते हैं कि एक्चुअली में आपका एग्जाम पैटर्न रहता क्या है। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रीलिम्स के बारे में। तो 100 मार्क्स का आपका ये पेपर रहता है। Why I am writing 100 marks? क्योंकि जो आपका यहाँ पे सी सैट का पेपर है बेसिकली वो भी 100 नंबर का ही होता है, बट वो सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर होता है, यानी कि आपको सिर्फ 33% मार्क्स यहाँ पर लेकर आने हैं। तो आपकी बेसिक मेरिट यहाँ पे डिसाइड कौन सा पेपर करेगा, वो आपका जीएस का पेपर करने वाला है, राइट। इसके अलावा अब सेकंड स्टेज अगर आपका प्री क्लियर हो गया है तो मेंस के ऊपर चलते हैं। तो मेंस में आपका टोटल 600 मार्क्स का पेपर, जिसमें आपका हिंदी और इंग्लिश दो एसेज, ठीक है, फिर जीएस का एग्जाम, देन आफ्टर दैट अगर हम कहें ऑप्शनल के पेपर की बात आती है, राइट। तो टोटल 600 मार्क्स के आपके ये पेपर होते हैं, 3 घंटे के एक एक पेपर, राइट। अगर वो भी क्लियर हो जाता है तो फाइनल स्टेज आती है आपका पर्सनालिटी टेस्ट, जिसको हम इंटरव्यू कहते हैं, जो 75 मार्क्स का होता है, राइट। तो बट अगर हम प्री की यहाँ पे डिविजन्स की बात करें तो प्री के बाद तो यहाँ पे अगर हम मेंस के डिवीजन की बात करते हैं तो मेंस में आपका बेसिक 4 कंपोनेंट्स हैं, जिसमें आपका इंग्लिश एसे है, हिंदी एसे है, देन General Studies है एंड देन ऑप्शनल एग्जाम्स है, राइट। तो यहाँ पे आज हम पर्टिकुलरली बात करने वाले हैं General Studies के बारे में। तो अब बाकी स्टेट पीसीएस और यूपीएससी और हरियाणा में यही फ़र्क है कि आपका जो जीएस का एग्जाम है उसकी फर्दर बाइफर्केशंस नहीं होती है। यानी कि जैसे अगर आप यूपी का एग्जाम भी देखेंगे, यूपीएससी को ही फॉलो करते हैं, तो फर्दर यहाँ पे 3-4 तरह की तरफ से अगर हम देखें जीएस की डिविजन होती है। हरियाणा के पेपर में यही एक स्पेशलिटी है कि आपका एक तरीके से जीएस का एक ही पेपर होता है, यानी कि फर्दर कोई बाइफर्केशन नहीं है, कोई आपके डिफरेंट जीएस वन में हिस्ट्री का या ज्योग्राफी का कंटेंट नहीं जाएगा, सारे के सारे GS environment, economy and everything will be consolidated into one exam. तो एक सिंगल एग्जाम होगा आपका General Studies का। तो इसी के बेसिस पे आपको यहाँ पे बहुत पर्टिकुलर रहना होगा कि क्या चीज़ एग्जाम पर्सपेक्टिव से ज़रूरी है, क्या नहीं है। सो, इसी के लिए एक बेसिक आइडिया रहता है कि आपको ज़रूरत रहती है कि आप जो भी पेपर लिख रहे हैं, अब दो चीज़ें हैं कि आप एक तो प्रीलिम्स की तैयारी कर चुके हैं, है ना, प्रीलिम्स आपका क्लियर हुआ तभी आप मेंस की तरफ पहुंचे हैं। ऑलमोस्ट प्रीलिम्स और मेंस का सिलेबस जो है वो सेम ही रहता है, तो आपके बेसिक्स तो यहाँ पे हो गए होंगे क्लियर। तो यहाँ पे मेंस के टाइम पे आपको उन बेसिक्स को क्या करना है, रिवाइज करना है। और एक चीज़ एक्स्ट्रा यहाँ पे यही रहती है कि प्रीलिम्स के बाद मेंस के लिए।
आपको अब क्या करना है, रिवाइज करना है कैसे, आंसर्स को लिख कर। क्यों? क्योंकि अब आपको प्रीलिम्स में सिर्फ आंसर्स मार्क करने थे, यहाँ पे मेंस में आपको क्या करना है, आपको अपने आंसर्स को हैंड रिटन तरीके से लिखना है, एक स्ट्रक्चर आंसर का फॉर्म करना है, क्या चीज़ एग्जामिनर जो है चाहता है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या चीज़ ज़रूरी है क्या नहीं है, वो कहाँ पे पता लगता है जब आप आंसर्स लिखते हैं और उसको करवाते हैं इवैल्यूएट। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है कि आपकी रिवीजन सही तरीके से हुई हो आपके कंटेंट को लेकर, दूसरी चीज़ कि जो आंसर्स आप लिख रहे हैं एक्चुअली में वो एग्जाम पर्सपेक्टिव से सही है भी या नहीं, तो आपको उन आंसर्स की इवैल्यूएशन भी करवानी होगी ताकि आपको पता लगे कि आप बिल्कुल सही तरीके से यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं या नहीं। तो इसीलिए हम आपके लिए लेके आए हैं स्पेसिफिकली हरियाणा के लिए मेंस की General Studies की टेस्ट सीरीज़, जहाँ पे आपको प्रोवाइड किए जाएंगे पांच फुल लेंथ टेस्ट जो कि General Studies के ही होंगे as per the syllabus of Haryana Civil Services। इसके अलावा कॉम्प्लीमेंट्री आपको प्रोवाइड किया जाएगा मंथली कंपाइलेशन, राइट, कि कंपाइलेशन मिलेगी आपको करंट अफेयर्स की जो कि हरियाणा स्पेसिफिक ही होगी फ्रॉम जनवरी 2023 टू सितंबर 2023, राइट। एंड साथ ही साथ ये कोर्स आपको मिल रहा है सिर्फ 4499 रुपीज़ ओनली। तो यहाँ पे आपके जो आंसर्स हैं वो इवैल्यूएट भी होंगे। इवैल्यूएशन के साथ साथ अगर आपको कोई डाउट भी होगा आप डायरेक्टली हमसे पूछ सकते हैं थ्रू द डैशबोर्ड। आपके पास बहुत सारे ऐसे जो है रहते हैं processes through which you can ask your doubts, है ना। तो आप मेल लिख सकते हैं हमें, हमारे डैशबोर्ड पे डायरेक्टली क्वेश्चन के आंसर्स के लिए हमसे पूछ सकते हैं कि क्या चीज़ सही थी क्या नहीं। एग्जामिनर जो है आपका पेपर उसी हिसाब से चेक करेगा जैसे मोस्ट लाइकली एचसीएस में भी चेक करते हैं, राइट। सो इसी हिसाब से आपके जो आंसर्स हैं या, यानी कि जो मैंने आपको मेंशन किए थी चीज़ें कि जो इंपॉर्टेंट रहती हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से, कि आप क्या चीज़ जीएस के पर्सपेक्टिव से रिवाइज कर रहे हैं, पेपर में जो आपसे क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जा रहे हैं वो अब कितने इंपॉर्टेंट है, जो क्वेश्चंस आप पढ़ रहे हैं वो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है भी या नहीं। क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स को यही चीज़ लगती है कि वो कहते हैं पढ़ के हम सब गए थे, बट एक्चुअली में फोकस उसी के ऊपर रहना चाहिए कि पता हो कि क्या चीज़ पढ़नी ज़्यादा ज़रूरी थी। पढ़ के सब जाते हैं बट फोकस यही रहना चाहिए कि आपको आंसर्स को किस हिसाब से लिखना है, उनकी स्ट्रक्चर्स की फॉर्मेशन कैसे होगी, कहाँ पे आप चीज़ लैक कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, अब तो वर्ड लिमिट वाला इशू भी यहाँ पे आता है ना, कई बार ऐसा होता है कि एक्सेस में जितने भी हमारे जो पेपर में हम लिख, लिखते रहे हैं वो हमें पॉजिटिव मार्क्स तो कहाँ ही लेके दे, हमारे कई बार नेगेटिव में भी चले जाते हैं वो मार्क्स। तो वो सारी की सारी चीज़ें कि आप मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन मिनिमम हमारी जो वर्ड लिमिट स्पेसिफाइड है उसके हिसाब से आप कैसे दे सकते हैं, है ना। तो इन्फॉर्मेशन भी ज़्यादा, वर्ड लिमिट को फॉलो करते हुए आप कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं। तो यही बेटर तरीका है कि आप अपने आंसर्स को इवैल्यूएट करवाएं हमारे साथ मिलकर हम आपको एक बेटर तरीके से, अगेन यूपीएससी में भी हम यही चाहते थे और अब हम चाहते हैं कि स्टेट्स की तरफ भी कि बच्चों को मैक्सिमम से मैक्सिमम रैंक दिलवा सके। अगेन ये कोर्स लाइव है, इस कोर्स का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। कोई भी इंफॉर्मेशन हो, टोल फ्री नंबर आपको यहाँ पे स्क्रीन पे विजिबल होगा, आप जा सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। आफ्टर दैट अगर आप देखें तो हमें आप विजिट भी कर सकते हैं Sleepy Classes at Gmail dot com पर भी। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।